कॉंस्टिबल मुद्दसर एहमत शेक जमू और कश्मीर पुलिस बारामुला मरणो प्रांथ 25 मई 2022 को जमू एवं कश्मीर के बारामुला जिले में कॉंस्टिबल मुद्दसर एहमत शेक को भारी हत्यारों से लैस तीन आतंकवादियों की मौजूदकी की सूचना के आधार पर शुरू हुए एक संयुक्त ऑपरेशन का हिस्सा बनाया गया त्वरित कारवाई करते हुए कॉंस्टिबल मुद्दसर ने एक संदिक्द वाहन को पहचाना और वाहन पर धावा बोल दिया और एक आतंकवादी को वाहन से बाहर खीच लिया इसी बीच दूसरे आतंकवादी ने उन पर भारी गोला बारी की जिससे वे गंभीर रूप से घायल हो गए गंभीर रूप से घायल होने के बावजूद भी अपने प्राणों की परवह न करते हुए वे भीशन परिस्थितियों से जूझे और अपनी सटीक गोली बारी से एक आतंकवादी को मार गिराया कॉंस्टिबल मुदसर एमद शेक ने उतकरिष्ट बहादुरी युद्ध शैली कुशल नेत्रित्व का उधारन प्रस्तुत करते हुए मात्र भूमी पर अपना सर्वस्व समर्पन कर दिया सुर्गिय कॉंस्टिबल मुदसर एमद शेक की माता श्रीमती शमीमा बेगम और पिता श्री मुहमद मकसूद शेक सुर्पन कर दो